तो चलिए रुख करते राजिसान से इस बक्ती बड़ी ख़बर सामने आड़ी जहाँ पर राजिसान की जंग आउट ओफ कॉंग्रेस हो गई है पालेट वर्सिज गैलोट की लड़ाई तेज हो गई है अजे माकन का बड़ा बयान सामने आया है अजे माकन का खेना है कि अमेले नहीं चाहते कि पालेट सीम बने गैलोट गुट ने भी तोड़ा है अनुशासन तो राजिसान से ये बड़ी ख़बर आपको बता रहे है तो कॉंग्रेस में अध्यक्ष और राजिस्थान के मुखे मंत्री का चैना अपस में उलज गया है अशोक गैलोट के अध्यक्ष पद के नमांकन के बीच सचिन पालेट को मुखे मंत्री बनाय जाने की संभाबना बनने लगी है ऐसे में गैलोट गुट हाई कमान से भी बिड़ गया है गैलोट गुट ने विधायक दल की बैठक का वहिशकार कर दिया है कॉंग्रेस अध्यक्ष चुने जाने तक यानि की 19 अक्टूबर तक ये गुट किसी से भी कोई भी मिटिंग में भी ये शामिल नहीं होगा शर्ते भी रखी गई है पहली शर्त है सरकार बचाने वाले 102 विधायक को यानि की गैलोट गुट से ही CM बने दूसरी शर्त है कि CM तब घोशितो जब अध्यक्ष का चुनाब हो जाए और तीसरी शर्त ये रखी गई है कि जो भी नया मुख्य मंत्री हो वो गैलोट की ही पसंद का ही हो इसी खीचातान के बीच औल इंडिया कॉंग्रेस कमेटी की ओर से जैपूर भेजे कए परिविक्षक ने आजे मागन ने कहा है कि विधायक नहीं चाहते कि सचिन पालेट को CM बनाया जाए साथ उन्होंने कहा है कि मुख्य मंत्री अशोग गैलोट से पूछ कर विधायक दल की मीटिंग रखी गई थी हम लोग विधायकों से बन टू बन बादचित करने के लिए तैयार थे तो देखिए राजिस्तान की जो सियासत है वो काफी चरम सीमा पर है इस दोरान गैलोट और साथ सचिन पालेट गुट में अलग-अलग बयान सामने आये हैं जिसको लेकर एक वार अजे मागन का भी बयान सामने आया उन्होंने कहा है कि विधायक नहीं चाहते कि सचिन पालेट को मुख्य मंत्री बनाया जाए तो देखें राजिस्तान से ये बड़ी खबर आपको बता रहें जहां पर राजिस्तान में जो सियासी जंग है वो काफी तेज हो चुकी है जो गैलोट गुट के जो बिधायक है उन्होंने बैठक में भी जाने से साफतोर पर इंकार कर दिया है और साथ ही इस दोरान शर्त से भी रखिये उन्होंने कहा है कि जो भी मुख्य मंत्री होगा वो अशोक गैलोट की ही पसंद का होगा साथ उन्होंने ये भी कहा है कि जब तक अध्यक्षपद का चुनाब नहीं हो जाता है उसके बाद ही मुख्य मंत्री कौन होगा इसका भी जो नाम है वो बाद में ही लिया जाए तो इसी ख़बर पर हम मेरे साथ में कॉंग्रेस प्रिवक्ता प्रितिष्ठा यादब जुड़ चुकी है और बीजेपी प्रिवक्ता डॉक्टर नमीशा गोल भी मेरे साथ जुड़ चुकी है जो कयास हैं वो लगाए जा रहे थे और अब मुखे मंत्री पद को लेकर भी सियासत गर्मा गई है आखिरकार दोनों ही पद पर कौन कायम रह सकता है देखे मडम ये कॉंग्रेस पार्टी है और यहां लोगतन तांत्रिक तरीके से काम हो रहा है चुनाओ हो रहे हैं संगठन के भी और उसमें भी चुनकर हमारा अध्यक्ष बनने जा रहा है तो निश्चित रूप से कुछ नया पार्टी के अंदर हो रहा है और कुछ नहीं कॉंग्रेस पार्टी में आने वाले दिनों में आपको सब कुछ एकदम नया और परफेक्टनेस आपको नजर आएगी और यह लोगतन तरी है कि इसमें खुलकर अपनी बात रखने का हर विधायक को अधिकार कॉंग्रेस पार्टी के अंदर है बिजेपी की तरह हमारे यहां ऐसा नहीं है कि दो व्यक्ति या एक व्यक्ति जो फैसला कर दे वो ही सब मान ले हमारे यहां पर यह परंप्रा है कि यहां लोगतनतर की बात करते हैं तो सब से पहले हम अपनी पार्टी के अंदर भी लोगतनतर की बात करते हैं यहां लोगतंत्रिक तरीके से अद्धेक्स का चुनाओ हमारे यहां होने जा रहा है और इसके लिए गैलोद साथ नावांकन करेंगे और आने वाले टाइम में आपको पार्टी एक नई रूप में खड़ी नजर आएगी बहुत मजबूत इसके साथ में दो फासिस्वादी ताक्ते हैं इनसे एक जुटा के साथ पार्टी लड़ेगी पर तिख्ञाजी जिस तरीके से अगर आप जिस तरीके से बोल रही हैं कि लोग इस दौरान बात करे हैं लेकिन एक ही खेमे के बिश्ख्रोप अलगाए और घ्यलोद गुट अलगाए किस तरीके से ये दो गुट एक ही परिवार में देखें ये कॉंग्रेस से बड़ा परिवार है एक बड़ी पार्टी और बहुत पुरानी पार्टी है तो निशित रूप से सबकी अपनी भावनाएं हैं लेकिन ये चीज जो पिछले चार साल में क्योंकि ये चीजे हम बहुत सुनते आ रहे हैं कि गुट गुट लेकिन जब वाई एलेक्शन के अंदर भी एक जुटता पार्टी ने दिखाई पार्टी के सारे विदायकों दिखाई अपनी अपनी बात कहने का और अपना जो विचार है उसको रखने का अधिकार लोगतंतर में सभी को होता है और कॉंग्रेस पार्टी में लोगतंतर जिंदा है इसल अब तो पहले ही छोड़ने की बात कह चुके है और उन्हों में तो बहुत पहले भी एक आता कि सोनिया गांदी जी के पास है मेरा रेजमिनेशन जब वो चाहें तब मैं पद छोड़ सकता हूं उनको कोई पद की लोलूपता है नहीं और ये कांग्रेस पार्टी ही ऐसी है कि जहां पर देखिए राहूल गांदी से लेकर गहलोत तक कोई वे ऐसा नेता नहीं है जो केवल पद के पीछे भाग रहा हो हर नेता के अंदर एक त्याक की भावना है और ये त्याक की भावना की चुरुआ सोनिया गांदी जी ने की थी प्रधान मंत्री का पद त्याग कर क की थी और राहूल गांदी जी खुद क्योंकि जब यूपे की गवर्मेंट की बन सकते थे लेकिन उन्होंने नहीं बना और आज भी वो अदेक्स क्योंकि पूरी पार्टी चाह रही है उनने प्रस्ताव भी पास करके उनको अदेक्स बनने के लिए उनके उपर छोड़ा ल है कि परिवार की तरह यहां पर किसी को लालच नहीं है लेकिन विदायकों का साफ तोर पर कहना है कि वो मिटिंग में ही शामिल नहीं होंगे आप कहती है दरार नहीं है मैं इस कहा रहedar हूएं कि वो अपनी बात कहने के लिए क्योंकी यही तो जास पर पुरा अदिकार है अपने बावनाएं अपने जो सिर्ष नेतर तों तक पहुचाने का काम हर विदायक कर रहा है लेकिन बैठक में नहीं शामिल होना ये कहीं ना कहीं एक बड़ा सवाल है कॉंग्रेस के अंदर ये बड़ा सवाल है कि देखे आला कमान की आप बात मानने के लिए तैयार हैं लेकिन जो बैठक बुलाई जा रही है उसमें वो शामिल नहीं होना चाहते हैं देखे ये कुछ विदायकों ने मिलकर इसका जो भी डिसिजन लिया है तो उन्होंने कुछ समझ कर अपनी बात आला कमान तक पहुचाने के लिए जिस नेतर तो कि नुटिश में जो उनकी बाते हैं उनको रखने के लिए उन्होंने लिया है और ये निस्टित रूप से आप दिसिजन लिया जाता है जिसमें सब की भावनाओं का सम्मान किया जाता है जिस दिसिजन में वो डिसिजन परफेक्ट होता है कोई भी चीज का हम नेने लेते उसके थोड़ा वाद विवाद हो सकता है थोड़ी एक दूसरे के अंदर मत भेद हो सकता है लेकिन मन में भेद क ही नहीं आएगा जब सब कुछ जब अध्यक्स हमारे रास्ते चुनाओ के मारफ़त बन जाएंगे और यहां पर भी जो भी हाइकमान जिशाने देश देख सब को मानने हैं सबने डिशिजन आखरी हमारे सिर्ष नेतर पर छोड़ा है लेकिन उन्होंने बात वहां तक पहुच है चलिए बीजेपी प्रवक्ता नमीशा जी भी हमारे साथ जुड़ी है नमीशा जी किस तरीके से आप जिस तरीके से कॉंग्रेस के अगर बात करें अध्यक्स पद का भी चुनाप करना है सी एम पद को लेकर भी इस समय कवायत जो है वो काफी तेज है गहमा गहमी नजर रही है क्या कुछ कहना इस बेगाए नाज जो सितिया बनी है वह आज की नहीं है पहले बी दो साल पर बी यह घटना करम हुआ था और वोटल में जाकर कि इनोंने खुद को बंद कर लिया था कैद कर लिया था आपस में अंध्रुमी लड़ाई है कि जब इन्होंने भी आपके सामने कि कॉंग्रेस के अंद्रोनी मामले में ज्यादा तो नहीं काऊंगी लेकिन जो दिख रहा है हैं परियव एक्षज वजे माकन जी आए हैं उन्होंने कहा कि मिल रहे हैं कुछ प्रतिष्टा जी स्विकार कर रही हैं कि सब जो गटना करम हो रहे हैं हम यह आला करम की ध्यान में लाने के लिए कर रहा है तो उसकी उस जंगल राज का पूरा का पूरा प्रभाव जो है ना वो आम जनता पे पड़ना है कानून व्यवस्ता की डज्जियों भी राजिस्थान में लेकिन इनकी सरकार बने बिगडे मुखे मंतरी बने आये इस गुट का पूरा प्रभाव जो है दुष्ट प्रभाव मैं कांगी वह आज राजस्थान में पढ़ रहा है बिगड़ रहे हैं बोल आ रहे हैं लगाता है आज के चार दिन पहले ता आप देख रहे थे एक वेक्ति एक पद्धी सिद्धान मेरे पे लागो नहीं होता मैं थन्ये छोड़ कही हैं तो इनका दूसरा विवार होता है तो ये दोगली राजनीती जो करती है ये कॉंग्रेस कई भागों में विवाजित कॉंग्रेस अभी गुलाम नभी आजात में भी अपनी पार्टी बना लिए डेमोक्राटी का आजात पार्टी तो ये लगातार विगटन लगातार वि कॉंग्रेस अभार का ठीकरा आने वाली हार का ठीकरा गांधी परिवार पर नहीं मरना चाहती थी तो ये आहुत किस पर करें ऐसा लगता है कि आहुती देने के लिए राजिस्थान के मुख्य मंद्री को चुनन हो गया है यानि कि साफ तोर पर कहना है कि एक कटपुतली की मुख्य के लिए तरह किसी एक को यह जो गांधी परिवार है वो बैठाना चाहता है कि बिल्कुल ऐसा प्रतीत होता है राजनित्य कुछले होति सब्सक्राइं तो यह सीधी तरह से जटकने वाली बात है की अब तो डैकिशी की बात करते हैं एक परिवार के हाए्ट हम तो कहते हैं हम जग्रिव शुक्कामनाय में देती हूं और सुस्ति हूं कि कम से कम ये वैसे जैसे प्रधान मंत्री थे मन्मोहन सिंग मात्र कट्पुतली थे उस तरह से संगटन के रास्चे अद्रक्षित कट्पुतली ना हो ये और शायद कुछ कॉंग्रेस का भला हो जाए और भारत जोड़ो यात्रा जो है गोवा से तूटती भी राजिस्थान तक तूट गई है अब आगे कहां त पर लगते नजर आ रहे हैं फिर से अध्यक्सपत पर ऐसे इनसान को बैठाना चाहते हैं साफ तोर पर बीजेपी की तरब से यह कहा कि बीजेपी की आदत है आक्षिप लगाने की लेकिन मैं आपको एक बात आप भी इस चीज़ को आप एक बर देखिए फ्लैक्ट में जाक लेकिन ये लोग बोलते बहुत जबांता हैं और करते कुछ नहीं आज देश के हालात सब के सामने हैं ये मैंगाई और बेरोगशवारी पर बास नहीं करना चाहते है इन्होंने देस principle कहां से का पहुचा दिया है कि आज रोजगार करके अर्थ प्रिवस्था में आई यह नेमिशा जी का संतूलन ठीक है बाकि आप भार निकल के देखिए इस कमफर्ट जोन से लोगों का जिना किस तरह से बेहाल हो गया है लोगों गाउं के अंदर आप जाकर देखिए किसानों की हालत क्या हो रही है लोग कर्ज के बोज तले दबे हुए हैं आपको दिखाई नही पर नेत्रा पैसे वाले हो गए हैं उनकी जो एकोनोमिक था जो डाउन चल रही थी बीजेपी वह दो पैसे वाली पार्टी बनकर उबरी है इसमें कहीं कोई शक नहीं है यह साथ साल में बीजेपी का विकास पुरा हुआ है लेकिन इस देश का विकास कहीं पर नजर नहीं नमीशा जी मैं आपके पास लोटूंगी बिल्कुल आप अपनी बात रखेगा लेकिन जो एलिगेशन आपकी तरफ से लगे हैं उस पर हम राय ले रहे हैं प्रितिष्ठा जी से हाँ प्रितिष्ठा जी बोलिए क्या कुछ कहना उसको लेकर क्योंकि बात यहां पर पर कायम रहना चाहते हैं क्या कुछ है? र majorしたan में इनको fail कर दिया था इनकी जो effort था उसका मूते जवाब राजश्षान सरकार के अंदर जिया गयाया थाम सरकार कि लादे में ये नकाम रहे थे और ऐसे ही ये देश के अंदर नाकाम सिर्बोंगे तो इसलिए ये केलोड साब को को एक तरह से बदनाम करने की साजे सरच रहे हैं बाकि इनके पास कुछ नहीं है इनको अपना अपने पार्टी के अंदर चल रही सिच्वेशन का कोई जायजा नहीं है उसके बारे में कुछ बोलने को तेलार नहीं है इनके 10-10 CM फेस हैं और उसके बावजूद भी ये चुने परिपक और बहुती मजबूत नेता है नेतरतों करने की उनके अंदर जो एक ग्रास रूट से निकल कर जिस तरह से संगर्ज करके वो आगे बढ़े हैं इमानदारी के रास्ते पर चल कर और हर चीज़ पर उनकी पैनी नजर रहती है और हर साजिस का मूँ तोड़ उन्होंन देश के अंदर जो फैसला होगा पूरण ट्रूप से लोगतांतरिक तरीके से और इस देश के हित में ना केवल कांग्रेश के हित में बलकि देश के हित में हर फैसला लिया जाएगा यह इस चीज़ के लिए मैं आपको आस्वास करती हूँ जी नमीशा जी क्या कुछ कहना इस पर देखिए सेनिकों की शहादत पर प्रशन उठाने वाली सर्जिकल स्ट्राइक के सबूत मांगने वाली कॉंग्रेश पार्टी आज हाशी पर इसलिए है देश के भले किना मैडम सर्जिकल स्ट्राइक हमेशा होती रहती थी यह चीज़े कुछ हाइड पार्ट होते हैं जिनका पब्लिस नहीं किया जाता आपने एक काम अच्छे चाहती आप एड़ोटाइस के गुरू हैं आप जुमले बास हैं आपके पास जुमले एक से एक बढ़िया हैं बाकि सब चीज़े पहले भी होती थी आपने नया कुछ लेकर आए हो तो बताईए यह सी हम लेकर आ रहे थे तब आप रोध कर रहे थे तिरह आप जिस्टा जी बिल्कुल आपको बोलने का मोका दिया जाएगा जी नमिशा जी बोलिए आज इस सितिक कॉंग्रेस क्या है जब से 18 1985 जब से इनका जनम हुए जनम के समेश के दो संरक्षकते दादा बाई नौरा जी फिरोशा महता उन दौनों की पुन्यतिती जनमतिती बनाते तक नहीं है तो जो अपनी जडों से कट गए न वो आज तक विगटित होते होते विभाजन में अभी अभी गुलाम नभी आजा जी आपकी कॉंघ्रेस पार्टी में है उसकी रितिनिती बुद्री तो इतने साल गुलाव नभी आजाद की बड़ी चिंता सता रही है इतने सालों तब उनको गुदन क्यों हो एक ऑने आपने डिका डर दिखा कर उने तोड लिया इनकी ये अपने राजेश राज्यों में ये थे वहां भी सरकार नहीं बचा पाए आज पंजाब की सितिया आप देख लिए जमाना जब कुई है और ही राजिस्थान की बात तो राजिस्था में शासन प्रशासन का दुरूपयों करके कानून व्यवस्था की बत्तर हालत करक इस लिए जो आप कर रहे हैं पूरे देश में हर चुने हुई सरकार के खिलाप आप साजिस्था सरक्र जो ये सब्दक आप विजा पर अरोफ लगा रहे हैं तेम आप कर रहे हैं इस देश के अंदर आप तर दरह सा ही किया है मैडम जी इनसे पूचा जा रहा है इंसे आप देखे अभी मेडिया के अंदर आपका चुनावी ब्योरा आया था, पांच राज्यों के चुनाव का जो खर्ट का ब्योरा आपने दिया, विजेपी का चुनाव खर्ट आप देगे कितना आपने बढ़ा दिया है, केवल सत्ता लोरुप पैसों के धन्बल का इस्तेमाल क क्या आप सब्ता पाना चाहते हैं, तो आपकी स्थिती क्लियर है, आप दिवया मदेना को जवाब दीजिए न, चुरुन जी वी योजनों के जीओ और आती है, विदान सबाद देगे, दिवया को तुम देदेगे, आप वसंद्रा को दीजिए, आप वसंद्रा राजे विवेट में जुड़ी हैं, और तमाम तरह की जो बाते हैं, दोनों पार्टी की तरफ से रखी गई हैं, लेकिन सवाल यही है, कि कॉंग्रेस का अगला ध्यक्ष कोन होगा, सीएम पत को लेकर राजिस्तान में जिस तरीके से, जो सियासत तेज हो चुकी है, जो कॉंग्रेस में दो गुटों में बढ़ चुकी है कॉंग्रेस पार्टी, जहां पर जो अशोक गहलोद का गुट है, वो अलग अपनी तरफ से बोलना है, कि जो भी सीएम होगा, वो अशोक गहलोद की पसंद का होगा, तो बहीं सचिन पालेट की तरफ से भी गुट अलग हो चुका, तो